हेलो नमस्कार साथियों, मैं प्रेम आप सबका स्वागत करता हूं आप ही के यूट्यूब चैनल पे। जैसे आपको पता है कि हमने current affairs और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की सीरीज शुरू कर रखी है। इससे पहले मैंने आपको जितनी भी वीडियोस प्रोवाइड की हैं, मुझे आशा है कि आप सबने वो वीडियो देख ली होंगी। कई बार क्या होता है कि कुछ नए बच्चे आते हैं, तो इसलिए मैं आपको बता देता हूँ, ये आपने इसको अपना जीके जीएस का मॉक टेस्ट मान के चलना है। क्यों? क्योंकि आपको पता होगा आपके C H S L C G L question में आपके कितने क्वेश्चन आते हैं। वैसे तो 25 क्वेश्चन आते ही आते हैं, ठीक है। एक क्वेश्चन 2 नंबर का होता है, 50 नंबर का ये आपका पूरा पोर्शन वगैरह होता है, ठीक है। इसके अंदर मैं आपके साथ 40 क्वेश्चन डिस्कस करता हूँ, फाइन, जिसमें से 25 क्वेश्चन मैं आपके साथ current affairs के जो 2020 के महत्वपूर्ण हैं और 15 क्वेश्चन प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन जैसे C H S L, C G L, M T S में जो एस एस सी ने पूछे हैं वही क्वेश्चन एग्जैक्टली मैं आपसे डिस्कस करता हूँ, जिससे क्या होगा पता चल जाए कि एसएससी का पेपर का पैटर्न क्या है, ताकि आगामी आप उसी पे ही तैयारी कर सको। और आगामी वीडियो में मैं आपके साथ एक्सपेक्टेड क्वेश्चन भी डिस्कस करूँगा। तो आइए आज की क्लास आप शुरू करते हैं। हर वीडियो ने, हर बच्चे ने इस वीडियो को अंत तक देखना है और सारे बच्चे मुझे कमेंट बॉक्स में भी जरूर बताया करो जो आप मुझे नहीं बता रहे आपके 40 में से कितने प्रश्न सही हैं। आज का पहला क्वेश्चन है आपके सामने, हाल ही में किस राज्य सरकार ने पूर्व मंत्री चेतन चौहान के नाम पर रोड का नाम रखने की घोषणा की है? ठीक है, देखो एसएससी क्या करेगी, ये क्वेश्चन ही पूछेगी आपसे, ये पूछ लेगी कि पूर्व मंत्री चेतन चौहान भारत के किस राज्य के से संबंधित थे, ये भारत के किस राज्य के पूर्व मंत्री थे। बच्चे क्वेश्चन देखते डर जाएंगे कि क्या अब हमें ऐसे हर राज्य के मंत्री भी याद करने होंगे, लेकिन नहीं, जो न्यूज़ में ही है ना उससे रिलेटेड ही एसएससी क्वेश्चन बनाती है। आपको पता है आजकल लेवल एसएससी हाई करने लगी है, ताकि जैसे आपको पता है कितना कंपटीशन बढ़ गया है। ठीक है, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, तमिलनाडु या गुजरात। पूर्व मंत्री थे चेतन चौहान के नाम पर रोड का नाम रखने की घोषणा है। इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका ऑप्शन है उत्तर प्रदेश। ठीक है, ऐसे यानी योगी आदित्यनाथ जी ने किया है। Fine, next question number 2, हाल ही में किस देश ने मुजीबुर रहमान को चिन्हित करने के लिए 100 किताबें उपहार स्वरूप दी हैं? श्रीलंका, बांग्लादेश ने, भूटान या पाकिस्तान ने। मुजीबुर रहमान को चिन्हित करने के लिए किस देश ने 100 किताबें उपहार स्वरूप दी हैं? फटाफट सारे बच्चे मुझे इसका आंसर दो। इसका क्या आंसर हो जाएगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी बांग्लादेश ने। ठीक है, ऐसा बांग्लादेश ने किया है। नेक्स्ट, और बांग्लादेश के प्रेसिडेंट, प्राइम मिनिस्टर, वहाँ का सब कुछ, चीफ जस्टिस, लेजिस्लेचर, सब कुछ मैं आपके साथ अपनी पिछली वीडियो में डिस्कस कर चुका हूँ। नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर 3, निम्न में से सुप्रीम कोर्ट में वकील कार्यकर्ता प्रशांत भूषण पर कोर्ट की अवमानना मामले पर फैसला सुनाते हुए कितने रुपए का जुर्माना लगाया है? ठीक है, इसके अंदर कई करोड़ रुपए का जुर्माना नहीं लगाया, सिर्फ सिर्फ मात्र कुछ रुपए का जुर्माना लगाया गया, दो रुपये का, चार रुपये का, पाँच रुपये का या एक रुपये का। तो इसका क्या आंसर हो जाएगा दोस्तों? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि इनके ऊपर सिर्फ मात्र और मात्र एक रुपये का जुर्माना लगाया गया, ठीक है, इसलिए क्वेश्चन पेपर में जरूरत बनेगा। ये प्रशांत भूषण जी के ऊपर लगाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्थ, हाल ही में आईपीएल ने अनअकैडमी को कितने सालों के लिए आधिकारिक भागीदार के रूप में चुना? तीन साल के, सॉरी चार साल के लिए, तीन साल के लिए, नौ साल के लिए या सात साल के लिए। हाल ही में आईपीएल ने अनअकैडमी को कितने सालों के लिए आधिकारिक भागीदार के रूप में चुना है? इसका क्या आंसर हो जाएगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, तीन साल के लिए। ठीक है, आईपीएल ने अनअकैडमी को इंडियन प्रीमियर लीग शुरुआत 2008, ठीक है, ने अनअकैडमी को तीन सालों के लिए आधिकारिक भागीदार के रूप में चुना है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव, किस राज्य में खुदाई के दौरान रेनाटी चोल युग के दुर्लभ शिलालेख मिले हैं? यह हाल ही में किस राज्य में खुदाई की गई है? मैं आपको एक बार ऑप्शन बता देता हूँ, आंध्र प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, असम या त्रिपुरा। इनमें में से किन राज्य में खुदाई के दौरान रेनाटी चोल युग के दुर्लभ शिलालेख मिले हैं? ऑप्शन है दोस्तों आपके सामने। इसका क्या आंसर हो जाएगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन है आंध्र प्रदेश में। ठीक है, वहाँ पे सीएम कौन है? वाई एस जगनमोहन रेड्डी जी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स, निम्न में से हाल ही में किस बैंक ने होम उत्सव की शुरुआत की है? एसबीआई बैंक ने, आईसीआईसीआई बैंक ने, पीएनबी बैंक ने या ओबीसी बैंक ने? निम्न में से हाल ही में किस बैंक ने होम उत्सव की शुरुआत की है, होम फेस्टिवल की शुरुआत की है? तो ये किया है दोस्तों आईसीआई बैंक ने। ठीक है, और सारे बच्चे मुझे फटाफट आईसीआईसीआई बैंक की फुल फॉर्म बताओ, क्योंकि ये भी पेपर में सीएचएसएल और एमटीएस का क्वेश्चन है। नेक्स्ट, और जो आईसीआईसीआई बैंक फाउंड हुआ था 5 जनवरी 1994 को, जिसका हेडक्वार्टर होगा आपका गुजरात में। ठीक है, यहाँ पे इसका रजिस्टर्ड ऑफिस ही है, तो बस आपने हेडक्वार्टर याद रख लेना गुजरात में। और इसके की पीपल हैं, अगर कॉर्पोरेट ऑफिस, अगर कॉर्पोरेट ऑफिस दे रखा होगा आपको क्वेश्चन में, जैसे ज़्यादा बैंकिंग के लिए है, तो अब आपको मुंबई टिक करना होगा, ना तो मुंबई और गुजरात में से एक ऑप्शन होगा, आप टिक कर पाओगे। इसके चेयरमैन हो जाएंगे आपके गिरीश चंद्र चतुर्वेदी जी, और इसके MD managing director chief executive officer Sandeep Bakshi. जो सीईओ और एमडी होते हैं ये हमारे एसएससी के एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण होते हैं। फाइन।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन्थ, हाल ही में किस देश को राष्ट्रमंडल खेल संघ में फिर से शामिल किया गया? निम्न में से किस देश को राष्ट्रमंडल खेल संघ में फिर से शामिल किया गया है? भारत को, कंबोडिया को, मालदीव को या श्रीलंका को? ऐसा हाल ही में किस देश को किया गया दोस्तों? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी मालदीव को। हाल ही में मालदीव को राष्ट्रमंडल खेल संघ में फिर से शामिल किया गया है और इसकी कैपिटल हो जाएगी मेल। आप इसको आसानी से याद रख सकते हैं, मालदीव एम मेल मेल, ठीक है, ऐसे याद हो जाएगी। जिसकी ऑफिशियल लैंग्वेज है दिवेई और यहाँ पे प्रेसिडेंट है इब्राहिम मोहम्मद सोली जी, ठीक है। वाइस प्रेसिडेंट भी जरूर याद रख लेना, वो है फैसल नसीम जी। इसके तो नौ से इसके लगा लो बहुत कम परसेंट पूछा जाता है, प्रेसिडेंट तो आपने याद रखने हैं, वो है सोली जी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट्थ और महत्वपूर्ण क्वेश्चन, किस देश ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से जी ट्वेंटी विदेश मंत्रियों की असाधारण बैठक की अध्यक्षता की है? इसके अंदर देखो जी ट्वेंटी के अंदर कभी प्रधानमंत्री की, फाइनेंस मिनिस्टर, लेकिन इसके अंदर आपसे विदेश मंत्री, ठीक है, मिनिस्टर, एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर, वो हमारे कौन है भारत के हैं, वो डॉक्टर, वो सॉरी वो हो जाएंगे आपके जयशंकर जी, ठीक है। सऊदी अरब, साउथ कोरिया, अमेरिका या रूस। हाल ही में किस देश ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से जी ट्वेंटी विदेश मंत्रियों की असाधारण बैठक की अध्यक्षता की है? ऐसा हाल ही में किस देश ने किया दोस्तों? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए सऊदी अरब ने। फाइन, जिसकी कैपिटल और लार्जेस्ट सिटी हो जाएगी रियाद और यहाँ पे ऑफिशियल लैंग्वेज है अरेबिक। और इसके साथ साथ यहाँ पे किंग है सलमान और क्राउन प्रिंस है मोहम्मद बिन सलमान, ठीक है। देखो सलमान, मोहम्मद बिन सलमान, ऐसे आपको याद हो जाएगा। यहाँ पे मेनली किंग ही पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन्थ, निम्न में से किस राज्य को बांग्लादेश से जोड़ने के लिए सोनमुरा दाउकंडी अंतर्देशीय जलमार्ग शुरू किया गया है? यानी एक इंटरनेशनल वाटर मार्ग शुरू किया गया है जिसका नाम है सोनमुरा दाउकंडी। ये यानी किन दो देशों के बीच में, ये तो आपको पता चल गया भारत और बांग्लादेश के बीच में, यानी इंडिया और बांग्लादेश के बीच में। लेकिन आप मुझे बताओ कि भारत के किस राज्य और बांग्लादेश को जोड़ने के लिए यह अंतर्देशीय जलमार्ग शुरू किया गया है? त्रिपुरा, असम, वेस्ट बंगाल यानी पश्चिम बंगाल या सिक्किम। इसका क्या आंसर हो जाएगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए त्रिपुरा, ठीक है। हाल ही में त्रिपुरा और बांग्लादेश को जोड़ने के लिए एक अंतर्देशीय जलमार्ग शुरू किया गया है। फाइन। त्रिपुरा राज्य का फॉर्मेशन दोस्तों 21 जनवरी 1972 को हुआ था, ठीक है। ये साल तो आपने याद रख लेना, डेट याद मत रखना। यहाँ पे कैपिटल है अगरतला और यहाँ पे मोस्ट पॉपुलर सिटी भी अगरतला ही है। फाइन।
और यहाँ पे कुल जिले हो जाएंगे आठ और यहाँ पे गवर्नर है रमेश बैस जी। यहाँ पे चीफ मिनिस्टर हो जाएंगे आपके बिप्लब कुमार देव जी, ठीक है। और यहाँ पे डिप्टी सीएम जिष्णु जिष्णु देव वर्मा, पेपर के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे विधानसभा है और इनकी विधानसभा में सिक्सटी सीट्स है। नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर टेंथ कि हाल ही में निम्न में से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से सुप्रीम कोर्ट के किस न्यायाधीश का रिटायरमेंट हुआ है। देखो सुप्रीम कोर्ट की बात हो रही है तो वर्तमान में आपको पता है चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कौन कौन नियुक्त किए गए हैं, सारे बच्चे मुझे इसका आंसर देंगे। अगर आपके पेपर में बनेगा तो उसका ऑप्शन ही आपको अरविंद जस्टिस जस्टिस अरविंद बोबडे ही मिलेगा, आपको उसको टिक करना होगा क्योंकि आपका पेपर पहले सेट हो गया। अगर आपका पेपर दो तीन महीने बाद है तब आपको जो नए चीफ जस्टिस अपॉइंट किए गए हैं एन एस जी, आप सारे बच्चे उनके उनका नाम जरूर कमेंट बॉक्स में देंगे और वो कौन से वे नंबर के हैं, चलो वो अड़तालीसवें नंबर के हैं ये मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। और हाल ही में निम्न में से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से सुप्रीम कोर्ट के किस न्यायाधीश का रिटायरमेंट हुआ है। चलो सुप्रीम कोर्ट की बात हो रही है तो कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। जैसे सुप्रीम कोर्ट का आर्टिकल हमारे संविधान में कितना दोस्तों, वो हो जाएगा आपका एक सौ चौबीस, ठीक है। आप ऐसे याद रखो, देखो सबसे ऊपर होता है सुप्रीम कोर्ट जो एक है, हाई कोर्ट वर्तमान में भारत में पच्चीस हैं और डिस्ट्रिक्ट कोर्ट तो बहुत सारे हैं, ठीक है। तो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट पेपर में नहीं पूछे जाते हैं। Supreme court, high court, district court, ठीक है, ऐसे है भारत में इसका, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट का आर्टिकल एक सौ चौबीस है। सबसे पहले फॉर्म हुआ था सुप्रीम कोर्ट 1774 थ्रू रेगुलेटिंग एक्ट के तहत, फाइन। और ये इसकी स्थापना कोलकाता में हुई थी, ठीक है। अगर सबसे पहले पूछे तो किस एक्ट के तहत सुप्रीम कोर्ट की स्थापना हुई थी, रेगुलेटिंग एक्ट 1774 में कोलकाता में। लेकिन सुप्रीम कोर्ट का प्रोविज़न आया था 28 जनवरी 1950 को, ठीक है, इसलिए 28 जनवरी 1950 से सुप्रीम कोर्ट बना था। अगर ये पूछा जाए कि सुप्रीम कोर्ट अगर आपको ऑप्शन में 1950 दिया होगा तो 1774 नहीं दिया होगा तो आपको 1950 पे टिक करना होगा, ठीक है। फर्स्ट सीजीआई कौन थे हमारे सुप्रीम कोर्ट के, यानी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, वो थे एच जे कानिया जी, ठीक है। ये बहुत ही महत्वपूर्ण पद होता है चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया का, क्यों? क्योंकि मैं आपको बता देता हूँ, अगर भारत में मान लो कि प्रेसिडेंट यानी राष्ट्रपति जी नहीं है या उन्होंने रिजाइन दे दी, यानी उनका पद खाली है, और आपको पता है जब राष्ट्रपति नहीं होते तो उनके पद पर कौन बैठता है, वो बैठते हैं वाइस प्रेसिडेंट जी, ठीक है। ये भी लगा लो कि भारत में राष्ट्रपति जी का पद भी खाली है, वाइस प्रेसिडेंट उपराष्ट्रपति जी का पद भी खाली है, तो अब राष्ट्रपति जी के पद पर कौन बैठेगा, कोई ना कोई तो जरूर बैठेगा। तो बैठेंगे सबसे पहले सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, ठीक है। इनके बाद कौन बैठेंगे, वो बैठेंगे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया। अगर चीफ जस्टिस का भी पद खाली है यानी उनकी कोई भी अपॉइंटमेंट या वो नहीं है, तो उसके बाद जो सबसे हाई हायर एज के सुप्रीम कोर्ट के जज होंगे उनकी यहाँ पे प्रेसिडेंट में अपॉइंटमेंट की जाएगी, ठीक है। क्योंकि ऐसा हो भी रखा है तो मैं आपको एक बार उनका नाम भी बता देता हूँ, ठीक है। और हाँ, सबसे पहला रिमूवल प्रोसेस कौन से जस्टिस के खिलाफ चलाया गया था, तो वो चलाया गया था रामा स्वामी के खिलाफ, वो और चला था 1993 में, ठीक है। और आज तक किसी की भी रिमूवल प्रोसेस पूरी नहीं हुई, यानी जो इम्पीचमेंट मोशन होता है कईयों के खिलाफ चलाया गया, फर्स्ट ये आपने याद रख लेना, और किसी की भी आज तक पूरी नहीं हुई है, ठीक है। और रिटायरमेंट एज होती है सुप्रीम कोर्ट के जजेस की, वो होती है पैंसठ वर्ष। फाइन, ये सारी बातें आपने जरूर याद रख लेनी है। इसके अंदर मैं आपके साथ सिर्फ और सिर्फ सुप्रीम कोर्ट के बारे में डिस्कस कर रहा हूँ। और रिमूवल प्रोसेस जो सुप्रीम कोर्ट के जजेस का होता है वो होता है आर्टिकल 124 फोर्थ के तहत। या तो ये राज्य उस, या तो ये राज्यसभा या लोकसभा किसी में भी शुरू हो सकता है। अगर ये लोकसभा में शुरू होता है तो 100 या जो वहाँ के विधान 100 जो वहाँ के सांसद हैं वो स्पीकर को साइन करके देते हैं। अगर ये राज्यसभा में शुरू होता है तो 50 साइन करके देते हैं, ठीक है। लोकसभा में 100 और सॉरी राज्यसभा में हो जाएंगे आपके 50, ठीक है। ये दोनों के दोनों डाटा आप याद रख लेना, फाइन। और इसका क्या आंसर हो जाएगा, justice Arun Mishra, justice Verma, justice Amit Verma, या इनमें से कोई नहीं। देखो सुप्रीम कोर्ट का पूरा टॉपिक मैं आपके साथ डिस्कस कर चुका हूँ। और हाँ, एक महत्वपूर्ण पॉइंट है सुप्रीम कोर्ट का, उसके बाद आपका पूरा टॉपिक बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। इनके जजेस की एलिजिबिलिटीज पूछी जाती है, ठीक है। सिटीजन ऑफ इंडिया ये तो कभी नहीं पूछी जाती, लेकिन ये पूछा जाता है कि उनको कितने साल के लिए हाई कोर्ट का जज होना चाहिए। जो व्यक्ति सुप्रीम कोर्ट का जज बनेगा उसको कम से कम 5 साल के लिए हाई कोर्ट का जज होना चाहिए। अगर वो 5 साल के लिए हाई कोर्ट का जज नहीं होता तो कम से कम 10 साल के लिए हाई कोर्ट का एडवोकेट तो होना ही होना चाहिए, ठीक है। इन दोनों में से कोई भी हो, फाइन। और इसका आंसर जो है दोस्तों आपका ऑप्शन है जस्टिस अरुण मिश्रा की हाल ही में सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश की रिटायरमेंट वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ, हाल ही में भारत का पहला क्षेत्रीय मतदाता जागरूकता केंद्र कहाँ स्थापित किया जाएगा? नेशनल वोटर्स डे हर साल 25 जनवरी को मनाया जाता है। गन्नौर, समालखा, जयपुर या जबलपुर। हाल ही में भारत का पहला क्षेत्रीय मतदाता जागरूकता केंद्र कहाँ स्थापित किया जाएगा? ठीक है, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की स्थापना 25 जनवरी 1950 को हुई हुई थी, इसलिए हर साल 25 जनवरी को नेशनल वोटर्स, ठीक है, उसके साथ साथ इलेक्शन कमीशन का आर्टिकल क्या है दोस्तों, तो वो हो जाएगा आपका आर्टिकल 324। फाइन, इलेक्शन कमीशन का कार्यकाल 6 साल के लिए होता है। इसके अंदर एक चीफ इलेक्शन कमीशन होता है और उसके बाद 2 इलेक्शन कमीशन और उसके बाद एक डिप्टी इलेक्शन कमिश्नर भी होता है, ठीक है। ये सारी बातें आपने याद रख लेनी है।
और method of election of president, ये प्रावधान हमने आयरलैंड से ले रखा है। ठीक है, तीन पॉइंट है, याद रख लेना। सबसे पहला method of election of president, ये हमने आयरलैंड से ले रखा है। ठीक है, और सेकंड है removal of supreme court and high court जजेस टेकन फ्रॉम यूएसए। ठीक है, ये तीन बार बार एसएससी पूछती है, ये प्रावधान हमने कहाँ कहाँ से ले रखे हैं। और सेकंड हो जाएगा, थर्ड हो जाएगा आपका amendment of constitution South Africa से, संशोधन का प्रावधान किस देश के संविधान से बोरो कर रखा है दोस्तों, तो वो हमने साउथ अफ्रीका से कर रखा है। फाइन। और भारत का पहले क्षेत्रीय मतदाता जागरूकता केंद्र कहाँ स्थापित किया जाएगा, तो ये किया जाएगा आपका जयपुर यानी राजस्थान में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ, हाल ही में किस देश की पूर्व पीएम खालिदा जिया को छः महीने की जेल की सज़ा सुनाई गई है? श्रीलंका, बांग्लादेश, भूटान या पाकिस्तान। इसके अंदर आप ये मत देखो कि पूर्व पीएम को जेल हुई है, ये देखो कि अगर पीएम ने कोई ना कोई देखो गलती होती है, इन मतलब उन्होंने कोई गलती की है और इनके खिलाफ एक्शन लिया गया है। जैसे आपने न्यूज़ में सुना होगा कि कल परसों नॉर्वे की प्राइम मिनिस्टर के ऊपर भी क्या था, इन्होंने आपको पता है लॉकडाउन लगा रखा था, तो कुछ समय पहले इन्होंने कुछ छूट दी थी लॉकडाउन में, अब तक इन्होंने एक साल के लगभग लॉकडाउन में छूट नहीं दी थी। नॉर्वे के प्राइम मिनिस्टर ने क्या रखा था कि कोई भी गैदरिंग में जैसे बर्थडे वगैरह है तो उसके अंदर दस बंदों से ज़्यादा नहीं हो सकते। लेकिन नॉर्वे के प्राइम मिनिस्टर का खुद का ही जन्मदिन था, तो उन्होंने अपने बर्थडे में उनके टोटल हो गए थे तेरह। ठीक है, जैसे ये बात न्यूज़ में आई तो वहाँ की पुलिस ने उनके ऊपर एक्शन लिया और करीब करीब दो ढाई लाख रुपए का उनके ऊपर फाइन भी लगाया गया। ठीक है, इसलिए देखो कि वहाँ पे कितनी ट्रांसपेरेंसी है कि वहाँ पे इतने ऊंचे पद पर भी रहकर भी लोगों के ऊपर कार्रवाई हो जाती है, ये बहुत अच्छी बात है। ठीक है, और ये देखो इससे हमारे पेपर में क्या क्वेश्चन बन जाएगा, नॉर्वे की प्राइम मिनिस्टर का नाम क्या है। वहाँ पे एक लेडीज़ है, तो आपका होमवर्क, इसलिए मैंने आपको पूरी कहानी बताई कि एकदम एकदम अचानक मैं आपको नॉर्वे का प्राइम मिनिस्टर का होमवर्क दे देता ना, तो सारे बच्चे कहते सर ने तो एकदम दे दिया। नॉर्वे न्यूज़ में है, इसलिए क्वेश्चन बनेगा नॉर्वे के प्राइम मिनिस्टर, कैपिटल, वहाँ के प्रेसिडेंट, तीनों के तीनों नाम सारे बच्चे मुझे होमवर्क है आपका, इसका आंसर देंगे। श्रीलंका, बांग्लादेश, भूटान या पाकिस्तान। इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका ऑप्शन भी बांग्लादेश की। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टीन, हाल ही में जारी टाइम्स हायर एजुकेशन रैंकिंग में किस यूनिवर्सिटी ने शीर्ष स्थान हासिल किया है? Oxford university, DU Delhi university, MDU Maharishi Dayanand university या लंदन यूनिवर्सिटी। बच्चे ए और डी में से देंगे, बी और सी कोई भी नहीं देगा। ठीक है, मुझे आशा है, मैं उससे बेस से बता रहा हूँ, क्योंकि देखो ऑक्सफोर्ड और लंदन आ गया तो एम डी और डी यू तो इनके आगे कुछ भी नहीं है। हाल ही में जारी टाइम्स हायर एजुकेशनल रैंकिंग में किस यूनिवर्सिटी ने शीर्ष स्थान हासिल किया है? और सबको पता होगा इसका आंसर, इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन है ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी ने। फाइन।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, निम्न में से डोनाल्ड ट्रंप ने अमेरिका के किस सिटी को पहली world war two heritage city घोषित किया है? ठीक है, ये सितंबर का क्वेश्चन है, अगस्त सितंबर का, तो उस समय डोनाल्ड ट्रंप भी वहाँ के राष्ट्रपति थे, तो इसलिए उनका नाम आया है। विलिंगटन, वाशिंगटन डीसी, न्यूयॉर्क, ये इनमें से कोई नहीं। STATIC GK का क्वेश्चन बनाने के लिए विलिंगटन निम्न में से किस देश की में सिटी स्थित है? आपको ऑप्शन दे देगा अमेरिका, रूस, फ्रांस, तो इसका आंसर हो जाएगा अमेरिका, और इसका आंसर है वैसे आपका ऑप्शन है विलिंगटन में। ठीक है, अमेरिका की कैपिटल वाशिंगटन डीसी है और यहाँ पे लार्जेस्ट सिटी हो जाएगी आपकी न्यूयॉर्क सिटी। यहाँ पे आपको पता है प्रेसिडेंट जो बाइडन जी हैं और ये कौन से वे नंबर के प्रेसिडेंट है, ये आपका होमवर्क। यहाँ पे vice president Kamala Harris paper में पूछी जाएगी। यहाँ पे house of speaker Nancy Pelosi और चीफ जस्टिस हैं आपके जॉन रॉबर्ट्स। ठीक है, इस देश का हर चीज़ हमें याद रखनी होती है। यहाँ पे लेजिस्लेचर को कांग्रेस कहा जाता है और अपर हाउस को सीनेट और लोअर हाउस को हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, निम्न में से भारत का कौन सा राज्य है ease of doing business ranking में शीर्ष स्थान पर रखा गया है? यानी निम्न में से भारत का कौन से राज्य को ease of doing business ranking में शीर्ष स्थान मिला, यानी प्रथम स्थान मिला है? आंध्र प्रदेश, गुजरात, केरल या तमिलनाडु। इसका क्या आंसर हो जाएगा दोस्तों? सारे बच्चे मुझे फटाफट इसका आंसर दो, और इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन है आंध्र प्रदेश ने। ठीक है, आंध्र प्रदेश को शीर्ष स्थान मिला है, जिसका फॉर्मेशन 1 नवंबर 1956 को हुआ था और इसकी एग्जीक्यूटिव कैपिटल है विशाखापट्टनम, लेजिस्लेटिव कैपिटल है अमरावती और जुडिशियल कैपिटल है कर्नूल। यानी इसकी तीन कैपिटल है। ठीक है, तीनों अलग-अलग याद रखनी पड़ेंगी पड़ेंगी। और यहाँ पे गवर्नर हो जाएंगे आपके विश्वभूषण हरिचंदन जी और चीफ मिनिस्टर मैंने आपको शुरू में बताया था वो है वाई एस जगनमोहन रेड्डी जी। और यहाँ पे विधानसभा भी है और विधानमंडल भी है। इनकी विधानमंडल के बारे में आपको डिस्कस कर चुका हूँ, बार बार डिस्कस नहीं करूँगा, इसलिए आपको बार बार कहता हूँ हर वीडियो देखा करो। यहाँ की विधानसभा में 175 सीट्स और यहाँ की विधानमंडल में 58 सीट्स हैं। यहाँ से राज्यसभा में कुल 11 सीट्स हैं और लोकसभा में 25 सीट्स हैं। फाइन। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 16, हाल ही में भारत के किस राज्य की सरकार ने इलेक्ट्रॉनिक हार्डवेयर विनिर्माण नीति 2020 जारी की है? केरल ने की है, आंध्र प्रदेश ने की है, गुजरात या तमिलनाडु ने। ऐसा हाल ही में भारत की किस राज्य सरकार द्वारा किया गया है?
इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका ऑप्शन डी तमिलनाडु के द्वारा। फाइन। और जो स्टेट बना था ये बना था 26 जनवरी 1950 को, ठीक है। और 25 जनवरी 1950 को इलेक्शन कमीशन की स्थापना और 26 जनवरी 1950 को तमिलनाडु तमिलनाडु राज्य की स्थापना, जिसकी कैपिटल और लार्जेस्ट सिटी है चेन्नई। यहाँ पे कुल जिले हैं 38। यहाँ पे आपके राज्यपाल हो जाएंगे बनवारी लाल पुरोहित जी और चीफ मिनिस्टर हैं पलनीस्वामी जी, ठीक है। डिप्टी सीएम याद मत रखना, नहीं पूछे जाएंगे। लेजिस्लेचर है यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ विधानसभा, इनकी विधानसभा में 234 सीट्स हैं, 2 3 4, ठीक है। तो याद कीजिएगा 2 3 4। और यहाँ की लोकसभा में 39 और राज्यसभा में 18 सीट्स हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 17, हाल ही में दक्षिण भारत की पहली किसान ट्रेन आंध्र प्रदेश से कहाँ तक चली है? ये क्वेश्चन मैं आपके साथ पहले अपनी पिछली वीडियो में डिस्कस कर चुका हूँ, लेकिन इसके अंदर क्वेश्चन को मॉडिफाई किया गया है। आपने इसके अंदर मुझे बताना है कि दक्षिण भारत की पहली किसान ट्रेन, कुछ बच्चे यही देखते ही ना तो ऑप्शन को गलत ना टिक कर रहे हैं, इसलिए मैं आपके साथ ऐसा क्वेश्चन डिस्कस कर रहा हूँ। हाल ही में दक्षिण भारत की पहली किसान ट्रेन आंध्र प्रदेश से कहाँ तक चली है? दिल्ली, हरियाणा, पंजाब या उत्तर प्रदेश? इसका आंसर जो है दोस्तों आपका ऑप्शन है दिल्ली तक, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 18, हाल ही में जारी किस बैंक ने ईज 2.0 इंडेक्स में शीर्ष स्थान हासिल किया है? पीएनबी बैंक ने, बैंक ऑफ बड़ौदा ने, OBC, Oriental Bank of Commerce, SBI, State Bank of India. MTS में कई बार बैंकों की भी फुल फॉर्म पूछी जाती है। बीओबी की फुल फॉर्म होती है बैंक ऑफ बड़ौदा। हाल ही में जारी किस बैंक ने ईज 2.0 इंडेक्स में शीर्ष स्थान हासिल किया है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका option B Bank of India ने, ठीक है, sorry Bank of Baroda. Fine, Bank of Baroda इसका आंसर है, जो फाउंड हुआ था 20 जुलाई 1908 को और इसके फाउंडर हैं सयाजीराव गायकवाड़ जी। फाइन, इसका हेडक्वार्टर भी वडोदरा गुजरात में है और इसके चेयरमैन है हसमुख अधिया और एमडी और सीईओ हैं Sanjeev Chadha ji. Next question number 19, Bharat के किस राज्य सरकार ने संयुक्त पांडुलिपियों के लिए डिजिटल पुस्तकालय का निर्माण किया है? उत्तर प्रदेश ने, उत्तराखंड ने, हरियाणा ने या पंजाब ने? ऐसा हाल ही में भारत की किस राज्य सरकार ने संस्कृत पांडुलिपियों के लिए डिजिटल पुस्तकालय का निर्माण किया है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका ऑप्शन बी उत्तराखंड राज्य सरकार ने, ठीक है। और उत्तराखंड राज्य का फॉर्मेशन 9 नवंबर 2000 को हुआ था और इसकी समर कैपिटल गैरसैंण और विंटर कैपिटल देहरादून है। जुडिशियल सीट नैनीताल है, बहुत बार डिस्कस कर चुका हूँ। और यहाँ पे लार्जेस्ट सिटी हो जाएगी आपकी देहरादून और गवर्नर है बेबी रानी मौर्य जी। और यहाँ पे चीफ मिनिस्टर सीएम हो जाएंगे तीरथ सिंह रावत जी। और यहाँ पे चीफ जस्टिस हैं रघुविंदर सिंह चौहान, नहीं याद रखना। स्पीकर ऑफ असेंबली नहीं याद रखनी। यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ विधानसभा है और इनकी विधानसभा में 70 सीट्स हैं। यहाँ से राज्यसभा में 3 और लोकसभा में 5 सीट्स हैं, ठीक है। और नेक्स्ट यानी question number 20, most important question, हाल ही में हुबली रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या रखा गया है? Narendra Modi railway station, Atal Bihari Vajpayee railway station, Shri Siddharudha Swami ji railway station या इनमें से कोई नहीं। हाल ही में हुबली रेलवे स्टेशन का नाम बदल के क्या रखा गया? और आपका next homework, Hubli railway station Bharat के किस राज्य में स्थित है? कुछ बच्चे कहते होंगे कि सर आप बहुत सारा होमवर्क देते हो, आपका पेपर नज़दीक है इसलिए मैं आपको होमवर्क दे रहा हूँ। तो आगामी जैसे आपके पेपर हो जाएंगे उसके बाद देखना, मात्र मैं आपको एक या दो क्वेश्चन दूंगा होमवर्क में, सारे क्वेश्चन मैं आपको ये वीडियो में डिस्कस करूँगा। इसका आंसर हो जाएगा आपका option C, Shri Siddharudha Swami ji railway station, ठीक है। ये हुबली रेलवे स्टेशन का नया नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 21, हाल ही में जारी ग्लोबल इकोनॉमिक फ्रीडम इंडेक्स 2020 में शीर्ष स्थान पर कौन सा देश रहा है? हांगकांग, फ्रांस, जापान या Thailand? Global economic freedom index 2020 में शीर्ष स्थान पर कौन सा देश रहा है दोस्तों? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए हांगकांग, ठीक है, जिसके चीफ एग्जीक्यूटिव हैं कैरी लैम जी और चीफ सेक्रेटरी है मैथ्यू चुआंग जी, ठीक है, दोनों के दोनों जरूर याद रखना। और नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर 22 आपके सामने, हाल ही में भारत सरकार ने बैंकदार उधारकर्ताओं को राहत देने के लिए किसकी अध्यक्षता में समिति का गठन किया है? राजीव महर्षि, मोहित वर्मा, त्रिलोक शर्मा या नीता कुमारी। थोड़ा टफ क्वेश्चन है लेकिन पेपर में बनने के पूरे चांस है, तो इसलिए मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ। और इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका option A Rajiv Mehrishi. Fine, देखो आंसर गिवन है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 23, हाल ही में किस संगठन ने वैश्विक ट्रांस फैट उन्मूलन पर काउंटडाउन टू 2023 जारी की है? विश्व स्वास्थ्य संगठन W H O, world health organisation, ठीक है, जिसका हेडक्वार्टर आपका जिनेवा में हो जाएगा। इसके मैं आपको हेडक्वार्टर भी साथ साथ बताता चलूँगा। I L O, Indian labour organisation, headquarter कहाँ पे हो जाएगा दोस्तों? सारे बच्चे मुझे फटाफट बताओ, I L O Indian labour organisation का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? विश्व श्रम संगठन का हेडक्वार्टर भी आपका कहाँ पे हो जाएगा? ये भी आपका जिनेवा में हो जाएगा। यूनेस्को इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे हो जाएगा? इसका हो जाएगा पेरिस में। और कई बार इसकी स्थापना पूछी गई है, वो है 1946 में, ठीक है। और UNHCR, सबसे पहले फुल फॉर्म, ये वैसे मैं आपके साथ अपनी पिछली वीडियो में डिस्कस कर चुका हूँ, रिवीजन के लिए दोबारा डिस्कस कर रहा हूँ। United Nation High Commission for Refugee, ठीक है, ये है UNHCR की फुल फॉर्म। और इसका हेडक्वार्टर भी कहाँ पे है? वो भी आपका जिनेवा में ही है, ठीक है। कुछ महत्वपूर्ण का वाशिंगटन डीसी में, वो मैं आपसे डिस्कस करता हूँ, फिर उसके बाद मैं आपको इसका आंसर दूंगा। जैसे IDA, international development association, अंतर्राष्ट्रीय विकास संगठन का IBRD, दोनों आपको पता है मिलके काम करते हैं, दोनों को वर्ल्ड बैंक कहा जाता है। IDA लोन देता है पुअर कंट्री को विदाउट एनी इंटरेस्ट, और IBRD International Bank for Reconstruction and Development, अंतर्राष्ट्रीय विकास एवं पुनर्निर्माण बैंक, ये मिडिल इनकम कंट्री को लोन देता है विद कुछ अमाउंट, यानी बहुत कम इंटरेस्ट पे लोन देता है। इन दोनों का हेडक्वार्टर कहाँ पे हो जाएगा? वो हो जाएगा आपका वाशिंगटन डीसी में, ठीक है, आपने जरूर याद रख लेना है। और इसके साथ साथ IMF, International Monetary Fund, 1945 में स्थापना, ये भी आपका वाशिंगटन डीसी में है। और नेक्स्ट और most important IFC, International Financial Corporation का हेडक्वार्टर भी वाशिंगटन डीसी में है, ठीक है। अगर यूनिसेफ का पूछा जाएगा तो वो आपका न्यूयॉर्क में हो जाएगा। और हाँ, एक का है इंटरनेशनल, <clears throat> लास्ट है हमारा कोर्ट ऑफ जस्टिस, ICJ का हेडक्वार्टर हेग हॉलैंड में है, जिसकी स्थापना भी 1946 में की गई थी, ठीक है। और NATO, North Atlantic Treaty Organisation का हेडक्वार्टर ब्रुसेल्स में है, जिसकी स्थापना पूरी डेट याद रख लेना 4 अप्रैल 1949 को की गई थी, फाइन। और ADB Asian development bank का मनीला में है, ठीक है। और इंटरपोल का फ्रांस में है, जिसकी स्थापना 7 सितंबर 1923 को की गई थी, ठीक है। इतने महत्वपूर्ण है सारे आप रख लेना। और इसका क्या आंसर हो जाएगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, विश्व स्वास्थ्य संगठन WHO। Next, जिस जो फॉर्म हुआ था, जिसका फॉर्मेशन 7 अप्रैल 1948 को हुआ था, जिसका हेडक्वार्टर जिनेवा स्विट्जरलैंड में बता चुका हूँ, जिसके हेड है टेड्रस जी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 24, हाल ही में भारत के किस राज्य सरकार ने मेडिकल ऑक्सीजन ले जाने वाली वाहनों को एम्बुलेंस का दर्जा दिया है? उत्तर प्रदेश ने, सिक्किम ने, महाराष्ट्र ने या तमिलनाडु ने? ऐसा हाल ही में भारत की किस राज्य सरकार ने किया है और बहुत अच्छा स्टेप लिया गया है। और इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका ऑप्शन सी, महाराष्ट्र सरकार ने। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 25, भारत के किस राज्य में सहरसा से किशनगंज दरभंगा में 400 किलोवाट लीलो ट्रांसमिशन लाइन को स्थापित किया गया? Static GK question, Saharsa Kishanganj Darbhanga Bharat के किस राज्य में दोनों जिले गांव स्थित हैं? तो ये आपको जरूर याद रखना होगा, बिहार, वेस्ट बंगाल, दिल्ली या पुडुचेरी। दरभंगा आ गया तो कुछ बच्चे इसका आंसर मुझे आज से जरूर सही देंगे। इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन है बिहार। ठीक है, जिस बिहार राज्य का फॉर्मेशन 26 जनवरी 1950 को हुआ था, जिसकी कैपिटल हो जाएगी पटना और लार्जेस्ट सिटी भी पटना है। यहाँ पे कुल जिले हैं दोस्तों 38 और यहाँ पे गवर्नर है फागू चौहान जी और यहाँ पे चीफ मिनिस्टर है नीतीश कुमार जी। ठीक है, यहाँ पे बीजेपी और जेडीयू पार्टी का गठबंधन है, नहीं पूछा जाएगा। डिप्टी सीएम है रेणु देवी जी और तर, तरकिशोर प्रसाद जी। यहाँ पे विधानसभा भी है, विधानमंडल भी है। यहाँ की विधानमंडल में 75 सीट्स, विधानसभा में 243 सीट्स है। और यहाँ से राज्यसभा में दोस्तों हो जाएंगे आपकी 16 सीट्स और लोकसभा में 40 सीट्स है। ठीक है, यहाँ तक तो हो गए आपके सारे करंट अफेयर क्वेश्चन। अब आपके शुरू हो गए प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन। रेजिडेंस इंडेक्स इनमें से किसके साथ जुड़ा है? रेजिडेंस आ गया तो मुझे आशा है कि सारे बच्चे जरूर आंसर देंगे। इंडेक्स से पहले क्या होता था, ये पता था प्रथम पे कौन है, भारत, और लास्ट में कौन है। लेकिन आजकल कुछ अजीब ऐसे ऐसे क्वेश्चन पूछने लग गया है, यह सूचकांक किससे जुड़ा हुआ है, ये किसके द्वारा यानी प्रकाशित किया जाता है। ठीक है, ये सारी बातें और इसके अंदर कितनी कुल टोटल कंट्री थी, शेयर की कीमत से, म्यूचुअल फंड की कीमतें से, मूल्य मुद्रास्फीति सूचकांक या मकान की कीमत से। रेजिडेंस सूचकांक इनमें से किससे जुड़ा हुआ है? तो मकान की कीमत से। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 27, बौद्ध साहित्य किस भाषा में लिखी गई है? बौद्ध और जैन, कम से कम 2 से 3 बार मैं आपके साथ इसको पूरा पूरा डिस्कस कर चुका हूँ और मुझे आशा है कि अब मुझे डिस्कस करने की कोई ज़रूरत नहीं है, अब आपको जरूर याद हो गया होगा। अगर अभी भी कोई डाउट है तो आप बेझिझक मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो और ना तो प्रीवियस सारी वीडियो देख लो, आपके डाउट क्लियर हो जाएंगे। प्राकृत, पाली, नेपाली या संस्कृत, यानी बौद्ध, यानी जो बुद्धिस्ट थे, यानी जो बौद्ध धर्म के गुरु थे, वो किस भाषा में अपने उपदेश को देते थे, ये भी क्वेश्चन बन सकता है। तो इसमें आप टिक करोगे ऑप्शन बी पाली को, जैन प्राकृतिक। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 28, निम्नलिखित में से कौन सा विद्रोह आंदोलन बंगाल के क्षेत्र में नहीं हुआ है? सन्यासी विद्रोह, चुआर विद्रोह, पागलपंथी विद्रोह या वगैरह विद्रोह। इसमें इतना ज़्यादा डीपली में नहीं जाएगा, सिर्फ यही क्वेश्चन बना है और आगामी में ये बनेगा, निम्न में से कौन सा विद्रोह बंगाल के क्षेत्र में नहीं हुआ है? पार्टीशन ऑफ बंगाल कब हुआ था, ये भी सारे बच्चे मुझे फटाफट बताओ, और उस समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था?
इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी वगैरह विद्रोह। ठीक है, ये बंगाल के क्षेत्र में नहीं हुआ। इसके अलावा सन्यासी विद्रोह, चुआर विद्रोह और पागलपंथी विद्रोह तीनों के तीनों बिहार के सॉरी बंगाल के क्षेत्र में हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 29, निम्नलिखित नगरों में से कौन भूमध्य रेखा रेखा के सर्वाधिक निकट है? और ये स्ट्रेटेजी का क्वेश्चन है, ऐसे ही दोबारा रिपीट होगा। आप अलग अलग नगर को नहीं याद कर सकते, अगर आप करोगे तो आपको बहुत समय लग जाएगा और आपको याद भी नहीं रहने। कोलंबो, जकार्ता, मनीला या सिंगापुर। कुछ ऐसे एक्सेप्शनल केस होते हैं, एक दो क्वेश्चन वो आपको आएंगे ही नहीं आएंगे। अगर आप उनको करने जाओगे तो उसके पीछे आप अपना सिलेबस छोड़ दोगे ना, तो आप जो क्वेश्चन बाईस तेईस क्वेश्चन अटैम्प्ट कर पाओगे उसके पीछे अगर आप एक से दो क्वेश्चन के पीछे बाईस तेईस क्वेश्चन छोड़ दोगे तो आपका सिलेक्शन कभी भी नहीं हो सकता। इसलिए एक दो क्वेश्चन की चिंता मत किया करो। इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका option D Singapore. Next question number thirty, निम्नलिखित में से वह राज्य कौन है जिसकी सीमा मिजोरम से नहीं लगी हुई है? देखो सारे क्वेश्चन मैं आपसे ये डिस्कस कर चुका हूँ, पाकिस्तान, मिजोरम, ये सारे के सारे मैं आपसे डिस्कस कर चुका हूँ। सात आठ हैं, सात हमारी लैंड के साथ हो जाते हैं, तीन भारत के पड़ोसी देश पानी से हैं, नागालैंड, म्यांमार, असम या त्रिपुरा। वह राज्य कौन सा है जिसकी सीमा मिजोरम से नहीं लगी हुई है? इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका ऑप्शन ए नागालैंड। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 31, निम्नलिखित में से कौन भारतनाट्यम तमिलनाडु का जो डांस है कि विख्यात नृत्य आगना नहीं है? ठीक है, ये भी स्टैटिक क्वेश्चन है और ऐसे क्वेश्चन बार बार एसएससी रिपीट करती है। इसका क्या आंसर हो जाएगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी जावेरी बहन। इनके अलावा तीनों के तीनों भारतनाट्यम नृत्यांगना है। Fine. Next question number 32, Sri Lanka में आबादी के अधिकांश लोग डैश का अनुसरण करते हैं, यानी श्रीलंका में से निम्न में से किस धर्म के अधिकांश लोग हैं? हिंदू धर्म, इस्लाम धर्म, ईसाई धर्म या बौद्ध धर्म। मुझे आशा है कि इसका आंसर भी सही बच्चे सही देंगे। इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका ऑप्शन डी बौद्ध धर्म। ठीक है, देखो आंसर भी गिवन है, श्रीलंका में सबसे ज़्यादा बौद्ध धर्म के लोग पाए जाते हैं। फाइन, या मान लो कि वहाँ पे सबसे ज़्यादा लोग बौद्ध धर्म को मानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 23, जल का सापेक्ष एच टू ओ का सापेक्ष आणविक द्रव्यमान कितना है? वाटर का आपने मुझे इसके अंदर बताना है। एटीन यू द्रव्यमान, nine U, sixteen U, eighteen U. और ये बहुत फेवरेट क्वेश्चन है एसएससी का, और इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका ऑप्शन डी।
Next question number thirty four, मानव रक्त का पीएच मान क्या है? Eight point three, six point eight, seven point four या 6। ब्लड की बात हो रही है तो कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट। सबसे पहले फादर ऑफ बायोलॉजी ये किसे कहा जाता है? वो कहा जाता है अरिस्टोटल को, ठीक है। फादर ऑफ बायोलॉजी अरिस्टोटल को कहा जाता है। और जो ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम है ये किसके द्वारा दिया गया था, ये है आपका होमवर्क, ठीक है। और इसके साथ साथ आपने ये याद रख लेना है। सबसे पहले मैं आपको पीएच मान बता देता हूँ, 7.4 या 7.45 ये स्लाइटली बेसिक होता है, ठीक है। या तो ये होगा ना तो आपको ये ऑप्शन मिलेगा, इन दोनों में से एक मिलेगा, आपको टिक करना होगा और ये स्लाइटली बेसिक होता है। फाइन, सारी बातें आपने जरूर याद रख लेनी है। आपको एक बार बता देता हूँ, जैसे ये होता है जीरो, जीरो से सेवन होता है एसिडिक और सेवन से फोर्टीन होता है आपका बेसिक, यानी इसका टेस्ट होंगे खट्टे, यहाँ होगा बीटर कड़वा, ठीक है। ये सारी जैसे बेसिक के कई बार एग्जाम्पल पूछे जाते हैं, कॉफ़ी पाउडर, खीरे, तरबूज, खरबूजा, ठीक है। एसिड का तो आपको पता है बहुत सारे एसिड हैं, वो हो जाएंगे आपका सोडियम क्लोराइड, एन ए सी एल जो साल्ट वगैरह होते हैं, ठीक है। और मानव रक्त के साथ साथ प्योर वाटर का पीएच होता है आपका 7 और रेन वाटर का होता है 5.6। क्यों? क्योंकि रेन वाटर में कार्बोनिक एसिड होता है, इसलिए इसका होता है 5.6, प्योर वाटर का होता है आपका 7, ठीक है। सारी बातें आपने जरूर याद रख लेना। और हाँ, पीएच मान किसके द्वारा दिया गया था? वो दिया गया था साइंटिस्ट सोरेसन। और पीएच की फुल फॉर्म होती है पावर, पावर ना तो potential of hydrogen ions. Fine. Next question number 35, Bharat में सबसे बड़ा कानून अधिकारी किसे माना जाता है? देखो यही क्वेश्चन 3 से 4 बार एसएससी ने अलग-अलग फॉर्म में डिस्कस किया हुआ है और ये भी मैं आपके साथ हर क्वेश्चन को वैसे डिस्कस कर रहा हूँ। भारत के राष्ट्रपति को, तीनों सेना का अध्यक्ष भारत का राष्ट्रपति होता है, भारत के महान्यायवादी, भारत के नियंत्रक तथा महालेखा परीक्षक CAG, controller and auditor general of India, राज्य के एडवोकेट जनरल। भारत में सबसे बड़ा कानून अधिकारी किसे माना जाता है? तो वो माना जाता है भारत के महान्यायवादी, अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया, ठीक है। भारत का होता है, हर, हर राज्य का भी अटॉर्नी जनरल ऑफ स्टेट भी होता है। Fine. Next question number 36, भारतीय संविधान के अनुसार केंद्रीय डैश निकाय संसद कहलाती है। न्यायिक, कार्यकारी, विधायकी या न्यायिक तथा विधायकी दोनों। भारतीय संविधान के अनुसार केंद्रीय डैश निकाय संसद कहलाती है, तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका ऑप्शन सी, विधायकी निकाय संसद कहलाती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 37, कौन सा ऐसे जीव का उदाहरण नहीं है? सबसे पहले नहीं है जो खाद्य पदार्थों का विघटन शरीर के बाहर करते हैं तथा तब उसका अवशोषण करते हैं। फफूंदी, यीस्ट, मशरूम या सांप।
इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका ऑप्शन डी सांप। ठीक है, ये ऐसा उदाहरण नहीं है। इसके अलावा फफूंदी, यीस्ट और मशरूम ये तीनों के तीनों इसके उदाहरण हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 38, शिशु में प्रत्येक लक्षण डैश के डीएनए से प्रभावित हो सकते हैं। डीएनए और आरएनए की फुल फॉर्म भी सारे बच्चे मुझे बताएंगे, बहुत बार पेपर में पूछी जाती है। डीएनए और आरएनए, केवल पिता, केवल माता, माता त-, पिता तथा माता दोनों, या ना तो पिता ना ही माता। शिशु में प्रत्येक लक्षण डैश के डीएनए से प्रभावित होते हैं। इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका ऑप्शन सी, पिता तथा माता दोनों से। Next question number 39, second last question, वेग समय आलेख का क्षेत्रफल डैश प्रदर्शित करता है। दूरी, त्वरण, बल या संवेग, ये क्या प्रदर्शित करता है? इसका क्या आंसर हो जाएगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए दूरी। फाइन, वेग समय आलेख का क्षेत्रफल दूरी प्रदर्शित करता है। और नेक्स्ट यानी लास्ट क्वेश्चन आपके सामने, डैश को विश्व के विभिन्न भागों में विभिन्न नामों से जाना जाता है। उत्तरी अमेरिका में इसे हरिकेन के नाम से जानते हैं। जापान वगैरह टाइफून, ठीक है, साइक्लोन मैं आपसे डिस्कस कर चुका हूँ। देखो इसी क्वेश्चन को उन्होंने घुमा के पूछा गया कि निम्न में से किस चीज़ को उत्तरी अमेरिका में हरिकेन के नाम से जाना जाता है। ठीक है, अगर पेपर में पूछें तो साइक्लोन को उत्तरी अमेरिका में हरिकेन के नाम से जाना जाता है। फनल, बर्फफूल, चक्रवात या ट्विस्टर। इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका ऑप्शन सी चक्रवात। ठीक है, देखो क्वेश्चन वही पूछती है एसएससी, लेकिन उनको ही घुमा फिरा के पूछा जाता है। ठीक है, फाइन। आज की वीडियो में बस इतना ही। और हाँ, सारे बच्चे मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताओ आपके 40 में से कितने प्रश्न सही है। आज की वीडियो में बस इतना ही। मुझे आशा है कि आपको दोस्तों वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो आप इस वीडियो को लाइक करो, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करो ताकि और भी बच्चे हमसे जुड़ सकें। अगर अभी भी किसी ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को जरूर दबाना जिससे आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो आप भेज कमेंट बॉक्स में लिखना, मैं आप सबके कमेंट पढ़ता हूँ और रिप्लाई भी दूंगा। बहुत ही जल्दी अपनी नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे। जय हिंद, जय Bharat। Thank you and have a nice day.